Saksham Garg द्वारा लिखित Samsara enter the valley of the gods एक समृद्ध और काल्पनिक उपन्यास है जो भारतीय पौराणिक कथाओं को इसके नायक Aarav की आने वाली उम्र की यात्रा के साथ जटिल रूप से जोड़ता है। कहानी पाठकों को एक रहस्यमय दुनिया में ले जाती है, जहां प्राचीन देवता, पौराणिक जीव और अच्छे और बुरे के बीच शाश्वत संघर्ष है। उपन्यास एक समकालीन भारतीय शहर में शुरू होता है, जहां Aarav युवा नायक है, जिसकी आत्मखोज की यात्रा कहानी का केंद्र बनती है। वह एक साधारण लड़के के रूप में शुरुआत करता है, अपने साथियों से अलग महसूस करता है और अपनी पहचान के बारे में अनिश्चित महसूस करता है। देवताओं की मनमोहक घाटी एक छिपा हुआ क्षेत्र है जो मानव दुनिया के समानांतर मौजूद है। यह सांसारिक वातावरण के बिल्कुल विपरीत है। घाटी हरे भरे जंगलों, राजसी पहाड़ों और प्राचीन मंदिरों से भरा एक जीवंत जादुई परिदृश्य है, जिसमें भारतीय पौराणिक कथाओं के देवताओं और प्राणियों का निवास है। यह न केवल सुंदरता का स्थान है, बल्कि एक ऐसा क्षेत्र भी है जहां ब्रह्मांड का संतुलन खतरे में है। रिया Aarav की वफादार दोस्त है जो बहादुरी और संसाधनशीलता का प्रतीक है। उनका अटूट समर्थन और दृढ़ संकल्प महत्वपूर्ण है क्योंकि वे घाटी की चुनौतियों से मिलकर निपटते हैं। रिया का किरदार पूरी कहानी में दोस्ती और वफादारी के महत्व पर प्रकाश डालता है। गुरुजी एक बुद्धिमान सलाहकार के रूप में कार्य करते हैं जो Aarav को उसकी यात्रा में मार्गदर्शन करते हैं। वह घाटी के इतिहास, उसके निवासियों और Aarav के ताबीज के महत्व के बारे में आवश्यक अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। गुरुजी की बुद्धि और अनुभव Aarav के परिवर्तन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अराजकता और बुराई का प्रतिनिधित्व करते हुए अंधेरी ताकतें घाटी की सद्भावना को खतरे में डालती हैं। एक शक्तिशाली प्रतिद्वंद्वी के नेतृत्व में ये संस्थाएं Aarav और उसके दोस्तों को चुनौती देती हैं, जो प्राथमिक बाधाओं के रूप में काम करती हैं जिन्हें उन्हें दूर करना होगा। घाटी विभिन्न प्रकार के पौराणिक प्राणियों का घर है, जिनमें से प्रत्येक कहानी के जादुई माहौल में योगदान देता है। कुछ प्राणी सहयोगी हैं, जबकि अन्य विकट चुनौतियां पेश करते हैं, कथा को समृद्ध करते हैं और दुनिया का विस्तार करते हैं। कहानी Aarav की रोजमर्रा की जिंदगी में अपर्याप्तता की भावनाओं के बोझ तले दबे होने से शुरू होती है। उसका साहसिक कार्य तब शुरू होता है जब उसे एक प्राचीन कलाकृति मिलती है। एक जटिल रूप से डिजाइन किया गया ताबीज जो देवताओं की घाटी के लिए एक पोर्टल के रूप में कार्य करता है। यह क्षण उसके भीतर जिज्ञासा की चिंगारी प्रज्वलित करता है, जिससे उसके जीवन में एक नाटकीय बदलाव आता है। पहली बार घाटी में प्रवेश करने पर Aarav इसकी लुभावनी सुंदरता से मंत्रमुग्ध हो गया। हरे भरे परिदृश्य, जीवंत वनस्पतियां और विविध वन्य जीवन एक अलौकिक अनुभव पैदा करते हैं।
हालाँकि उसे जल्द ही एहसास हुआ कि यह जादुई क्षेत्र खतरे और साजिश से भरा है। जैसे जैसे कहानी सामने आती है, Aarav को अपनी वंशावली और अपने पास छिपी शक्तियों के बारे में पता चलता है। गुरुजी के मार्गदर्शन से उसे पता चला कि उसका घाटी से एक अनोखा संबंध है जो प्राचीन किंवदंतियों से जुड़ा है। यह रहस्योद्घाटन Aarav के चरित्र विकास में एक महत्वपूर्ण क्षण को चिह्नित करता है, क्योंकि वह अपनी पहचान और इसके साथ आने वाली जिम्मेदारियों को स्वीकार करना शुरू कर देता है। Aarav की विरासत की खोज आत्मसंदेह और खोज के क्षणों के साथ जुड़ी हुई है। उनकी वंशावली के बारे में प्रत्येक रहस्योद्घाटन उन्हें घाटी के भाग्य में उनकी भूमिका को समझने के करीब लाता है। देवताओं की घाटी के सामंजस्य को एक दुर्जेय प्रतिपक्षी के नेतृत्व वाली अंधेरी ताकतों से खतरा है। एक गिरा हुआ देवता जो मानव और दिव्य क्षेत्रों के बीच संतुलन को बाधित करने का इरादा रखता है। यह प्रतिपक्षी व्यक्तिगत लाभ के लिए घाटी की शक्तियों का शोषण करना चाहता है, जिससे एक बढ़ता तनाव पैदा होता है जो कहानी को आगे बढ़ाता है। जैसे जैसे अंधेरी ताकतें ताकत हासिल कर रही हैं, Aarav और उसके दोस्त खुद को एक ऐसे संघर्ष में शामिल होते हुए पाते हैं जो उनकी तात्कालिक चिंताओं से परे तक फैला हुआ है। दाव ऊँचे होते जाते हैं और उनका मिशन और अधिक जरूरी हो जाता है। अपनी यात्रा के दौरान Aarav और रा को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है जो उनकी क्षमता की परीक्षा लेती हैं। वे घाटी के अभिभावकों द्वारा निर्धारित विभिन्न परीक्षण करते हैं, जिनमें से प्रत्येक को उनके साहस, बुद्धि और टीम वर्क को चुनौती देने के लिए डिजाइन किया गया है। ये परीक्षण चरित्र विकास के महत्वपूर्ण क्षणों के रूप में कार्य करते हैं, जो शक्तियों और कमजोरियों दोनों को प्रकट करते हैं। घाटी विविध प्रकार के पौराणिक प्राणियों का घर है। कुछ जीव सहायता प्रदान करते हैं, जबकि अन्य महत्वपूर्ण खतरे पैदा करते हैं, कथा को समृद्ध करते हैं और जादुई दुनिया का विस्तार करते हैं। प्रत्येक साहसिक कार्य Aarav की घाटी और स्वयं के बारे में समझ को गहरा करता है, उसे अपने डर का सामना करने और मजबूत होने के लिए प्रेरित करता है। Aarav की खोज में घाटी के इतिहास और उसमें उसकी भूमिका के बारे में ज्ञान प्राप्त करना भी शामिल है। गुरुजी के मार्गदर्शन से वह प्राचीन ग्रंथों और कहानियों के बारे में सीखते हैं जो घाटी के अतीत को समझने की कुंजी रखते हैं। यह ज्ञान न केवल उसे सशक्त बनाता है, बल्कि जिम्मेदारी की भावना भी पैदा करता है, जिससे वह घाटी और उसके निवासियों की रक्षा करने के लिए प्रेरित होता है। ज्ञान की खोज एक केंद्रीय विषय बन जाती है, जिसमें इस बात पर जोर दिया जाता है कि किसी की पहचान और नीति को आकार देने में किसी के इतिहास और विरासत को समझना महत्वपूर्ण है। चरमोत्कर्ष में Aarav के समूह और अंधेरी ताकतों के बीच एक महाकाव्य टकराव दिखाया गया है।
यह लड़ाई तीव्र है, बहादुरी, बलिदान और अप्रत्याशित मोड़ के क्षणों से भरी हुई है, जो पाठकों को अपनी सीटों से बांधे रखती है। Aarav को घाटी की रक्षा की लड़ाई में अपने दोस्तों का नेतृत्व करने के लिए अपने द्वारा सीखे गए पाठों, अपने द्वारा बनाए गए बंधनों और अपने द्वारा खोजी गई शक्तियों पर भरोसा करना चाहिए। यह चरम क्षण Aarav के चरित्र की अंतिम परीक्षा के रूप में कार्य करता है। वह न केवल बाहरी खतरों का सामना करता है, बल्कि अपने आंतरिक संघर्षों का भी सामना करता है, जिसकी परिणति एक परिवर्तनकारी अनुभव में होती है, जो उसकी यात्रा को परिभाषित करता है। लड़ाई के बाद Aarav एक अधिक आत्मविश्वासी और आत्मविश्वासी व्यक्ति के रूप में उभरता है। उन्होंने घाटी को बचाया है और अपनी पहचान के साथ समझौता किया है। अनुभव उसे बदल देता है, दोस्ती, त्याग और किसी के भाग्य को गले लगाने के महत्व के बारे में उसकी समझ को मजबूत करता है। संकल्प उनके कार्यों के परिणामों पर जोर देता है। घाटी सुरक्षित है, लेकिन यात्रा ने Aarav और उसके दोस्तों को बिल्कुल बदल दिया है। वे नए ज्ञान और ब्रह्मांड के भीतर अपने स्थान की गहरी समझ के साथ अपनी दुनिया में लौटते हैं। संसार देवताओं की घाटी में प्रवेश करें केवल कल्पना की कहानी नहीं है। यह उन विषयों की गहराई से गूंजती खोज है जो सार्वभौमिक रूप से संबंधित हैं। भारतीय पौराणिक कथाओं के लेंस के माध्यम से गर्ग पाठकों को आत्मखोज, दोस्ती की शक्ति और अच्छे और बुरे के बीच शाश्वत संघर्ष की अपनी यात्रा पर विचार करने के लिए आमंत्रित करते हैं। उपन्यास पाठकों को आशा और प्रेरणा की भावना के साथ छोड़ता है, जो उन्हें समझ और अपनेपन की खोज में अपनी खोज शुरू करने के लिए प्रोत्साहित करता है।